Hello friends, Competition Community में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं हेमंत प्रधान। आइए फ्रेंड्स, आज हम स्टार्ट करते हैं environment and technology के कुछ और महत्वपूर्ण प्रश्नों को जो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो चलिए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन स्क्रीन पे देख रहे हैं, जल प्रदूषण निवारण एवं नियंत्रण अधिनियम किस वर्ष लागू किया गया था? In which year the Water Pollution Prevention and Control Act was implemented? तो ऑप्शंस आर 1980, 1974, 1975 और 1981। दिए गए ऑप्शंस में क्या सही उत्तर होना चाहिए? तो याद रखिएगा फ्रेंड्स, दो महत्वपूर्ण प्रदूषण के जो अधिनियम बने हैं, एक है जल प्रदूषण को लेकर, दूसरा है वायु प्रदूषण को लेकर। ये दोनों ईयर बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जल प्रदूषण का जो है एक्ट पहले बना था, वो वर्ष था 1974। उसके बाद देखिए ये शुरुआत थी 1974, जब जल प्रदूषण के लिए उसको क्या है, उसके निय-, प्रदूषण को रोकने के लिए नियंत्रण एवं निवारण अधिनियम बना था। उसके बाद महसूस की गई कि वायु प्रदूषण के लिए भी सेम एक्ट बनाने की ज़रूरत है। फिर उसमें अमेंड किया गया, नया एक्ट लाया गया और 1981 में इसे क्या है फाइनली लाया गया। तो इसका आंसर क्या होना चाहिए जल प्रदूषण के हिसाब से? तो जल प्रदूषण के हिसाब से होगा 1974, B is the right answer. अगर वायु प्रदूषण होता तो 1981 होता। मान लो ध्वनि प्रदूषण आपको पूछ दिया तो क्या करेंगे, वर्ष 2000 करेंगे। ठीक है, इस बात को ध्यान रखना है। सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट, ठोस अपशिष्ट प्रबंधन को लेकर आप, आपको क्वेश्चन पूछ दिया, एक्ट कब बना था, है ना, तो सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट एक्ट आपको पता वर्ष 2016 में बना था। ठीक है, चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, उसके बाद स्क्रीन पे देख रहे हैं आप, इनमें से किससे, किस पर्यावरणविद को जल पुरुष के नाम से जाना जाता है? ठीक है, which of this environmentalist is known as waterman of India, है ना, भारत के जल पुरुष हैं, जरूर इसे नोट करें। ऑप्शंस आर सुंदरलाल बहुगुणा भाई साहब, तो ये क्या है, environment एक्टिविस्ट थे जिनका संबंध क्या है चिपको आंदोलन से था। ठीक है, ये नहीं है। डॉक्टर राजेंद्र सिंह राणा एक ऐसे पर्सनालिटी हैं भारत में जिनको जो है स्टॉकहोम वाटर प्राइज मिला था और बेसिकली जल संरक्षण के एक अभूतपूर्व कार्य के लिए इनको काफ़ी बड़े स्तर पर सम्मान मिला था। इनका एक महत्वपूर्ण जो एनजीओ है, ठीक है, इनके महत्वपूर्ण एनजीओ का नाम भी उतना ही इंपॉर्टेंट है। ये क्या है? ये है आपका तरुण भारत संघ। तरुण भारत संघ ये उनका क्या है, एनजीओ का नाम था जो जल संरक्षण के लिए काम करती है। बेसिकली राजस्थान से थे, तो इन्हीं को जल पुरुष कहा जाता है, याद रखिएगा। ठीक है, बाकी जो है ये एक पर्सनालिटी वैसे है, एक सलीम अली सर है। सलीम अली सर के बारे में बताया था कि वो ऑर्निथोलॉजी पक्षी विज्ञान के जनक है भारत में। तो पर्यावरणविद जिनको वाटर पुरुष, वाटर मैन या जल पुरुष कहा जाता है भारत का, वो उनका नाम है डॉक्टर राजेंद्र सिंह राणा या राजेंद्र सिंह भी लिखा होता है। ठीक है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख रहे हैं स्क्रीन पे, चेरनोबिल दुर्घटना संबंधित है, नाभिकीय दुर्घटना है, भूकंप है, बाढ़ है या अम्लीय वर्षा है। ठीक है, चेरनोबिल एक्सीडेंट बेसिकली याद रखिएगा ये क्या है, वर्ष 1986 में एक दुर्घटना हुई थी चेरनोबिल, जो बेसिकली यूक्रेन में स्थित है। ठीक है, तो ये चेरनोबिल की घटना वर्ष 1986 में हुई थी और उसका संबंध क्या है, एक न्यूक्लियर एक्सप्लोजन था, एक कहना चाहिए नाभिकीय दुर्घटना थी, न्यूक्लियर एक्सीडेंट कह सकते हैं हम उसे। तो नाभिकीय दुर्घटना हुई थी। तो क्या होता है कि जो न्यूक्लियर रिएक्टर होता है ना, उसका चैम्बर क्या है, यहाँ पे गैस का सॉरी रेडिएशन का रिसाव हो गया था, जिसके कारण ये बर्स्ट हो गया था। तो ये उसके बाद रेडिएशन फैल गए थे, उसके बाद क्या है, नाभिकीय दुर्घटना हो गई थी, जिसके कारण जो है बहुत सारे बड़े लेवल पे क्षति हुई थी। अब यहाँ पे इससे रिलेटेड अगर नाभिकीय दुर्घटना देख रहे हैं तो एक दो और लिख लीजिए, नोट कर लीजिए। जैसे आप जानते हैं हिरोशिमा नागासाकी 1945 है, ठीक है, जिसमें कि यूएसए के द्वारा भूकंप जो है आपका जो है जापान पे बॉम्ब गिराया गया था। उसके बाद एक, एक याद रखना, वर्ष 1979 में थ्री माइल आइलैंड नाम की एक जो है दुर्घटना हुई थी। ये क्यों नोट करा रहा हूं, इसका भी इंपॉर्टेंस है, समझिए कि नाभिकीय दुर्घटनाएं लगातार या बार-बार नहीं होती। ये क्या है, किसी प्रकार का शेड्यूल या किसी प्रकार का ऐसा आपदा नहीं होता, ये क्या मानवीय गतिविधियों के कारण ऐसा होता है। ठीक है, तो इसलिए जरूरी से नोट करिएगा, थ्री माइल आइलैंड यूएसए में है, एक यहाँ पे हुआ था। अच्छा, एक केस ये है कि एक और दुर्घटना हुई थी, उसके बाद क्या चेरनोबिल आ जाता है 1970 के बाद 1986। ठीक है, हाँ मैं बता रहा था वर्ष 2011 में क्या हुआ था, जापान में एक जगह है फुकुशिमा, तो उसमें वहां पे क्या है, भूकंप आने के कारण क्या है, वहां के न्यूक्लियर रिएक्टर से रेडिएशन का रिसाव हो गया था, रेडिएशन निकल गए थे। तो उसके कारण जो है जापान ने देखा कि हम न्यूक्लियर energy पर ज़्यादा निर्भर नहीं रहेंगे। ठीक है, तो ये नाभिकीय दुर्घटनाएं खासकर एग्जाम में पूछा जाता है चेरनोबिल, और कभी कभार पूछ दे जाएगा तो ये आपका फुकुशिमा। ठीक है, बाकी बातें आपको जाने ना जाने काफी है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। भोपाल गैस दुर्घटना का कारण था, क्या क्या कारण था? मिथाइल आइसोसाइनाइड, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड या सल्फर डाइऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड। तो भोपाल गैस ट्रेजेडी या भोपाल गैस एक्सीडेंट जो हुआ था, अगर इसको ऑप्शंस को देखेंगे तो nitrogen dioxide, sulphur dioxide, carbon monoxide, ये तो अभी भी फैक्ट्री में निकलता है। ठीक है, तो इसे शामिल करने का कारण ये है कि एक्चुअल में एग्जाम में आ चुका है, तो सेम टू सेम क्वेश्चन मैं आप लोगों के लिए लेकर आया ये, है ना। तो आप ऑप्शंस देखते तो आसानी समझ में आता है, ये तो अभी भी फैक्ट्रियों से निकल रहा है, तो आंसर तो क्या होना चाहिए, मिथाइल आइसोसाइनेट होना चाहिए, है ना। तो एक्चुअल में आंसर भी क्या है, मिथाइल आइसोसाइनेट है। इसे शॉर्ट में मिक कह दिया जाता है, मिथाइल आइसोसाइनेट। ठीक है, तो मिक गैस भी कहा जाएगा, तो सेम है। ठीक है, तो भोपाल गैस कांड क्या थी या भोपाल गैस ट्रेजेडी क्या था, याद रखिएगा फ्रेंड्स कि 2 से 3 दिसंबर की रात, वर्ष था उन्नीस स्थान था भोपाल, वहां पे एक फैक्ट्री थी, उसका नाम था Union Carbide factory, Union Carbide, Union Carbide Corporation factory, ठीक है। तो यहाँ पे बेसिकली ये क्या करती है, करती थी ये समझिएगा, यूनियन कार्बाइड कॉरपोरेशन, ठीक है, ये भी पूछा जाता है, ध्यान रखिएगा। तो यूनियन कार्बाइड कॉरपोरेशन बेसिकली क्या बनाती थी, कीटनाशक या पेस्टिसाइड बनाती थी, ठीक है। तो यहाँ पे इस फैक्ट्री के चेंबर में क्या है, एक खतरनाक गैस का चेंबर फुल हो गया, ठीक है। तो वो एक एक्सीडेंटल पार्ट था जिसके जो गैस का नाम था मिथाइल आइसोसाइनेट, और ये गैस वास्तव में क्या थी, ये पहली तो ये तो बहुत जो है टॉक्सिक थी, जहरीली थी, दूसरा ये ज्वलनशील फ्लेमेबल भी थी। तो इसके कारण देखते हैं हजारों की संख्या में क्या है, 2 से 3 दिसंबर की रात में जहां रिसाव हुआ उन क्षेत्रों में हजारों की संख्या में लोग मारे गए, ठीक है। और ये जो यूनियन कार्बाइड कॉरपोरेशन को फाइनली क्या है, उसे बंद करना पड़ा, ठीक है। इस बात को ध्यान रखना है। तो फिलहाल यहाँ गैस बार-बार पूछा जाता है, ईयर याद रखिएगा 1984 का, ठीक है। तो ये बातें आपको ध्यान रखना है। हमारा छत्तीसगढ़ उस समय अविभाजित मध्य प्रदेश का भाग था, तो कुल मिला के हमसे ही रिलेटेड था, हम कह सकते हैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत का सबसे सफल जैविक खेती यानी ऑर्गेनिक फार्मिंग वाला राज्य कौन सा है? मध्य प्रदेश, केरल, सिक्किम या अरुणाचल प्रदेश। तो याद रखिएगा फ्रेंड्स कि सिक्किम भारत का पहला ऐसा राज्य है जो, जो 100% क्या है, ऑर्गेनिक फार्मिंग करता है। ऑर्गेनिक फार्मिंग किसे कहते हैं, जैविक कृषि किसे कहते हैं, जिसमें भी किसी भी प्रकार का केमिकल या फर्टिलाइजर्स, किसी प्रकार का रासायनिक खाद, जिसे उर्वरक हम कहते हैं, फर्टिलाइजर्स कहते हैं, जैसे कि यूरिया, डीएपी और सुपर फॉस्फेट वगैरह, तो वो कुछ यूज़ नहीं करते, ना ही उसमें पेस्टिसाइड, कीटनाशक यूज़ करते हैं। जो भी यूज़ करेंगे मैन्यूर्स यानी कि खाद, है ना, गोबर खाद हो या बायोमास का खाद हो या हरी खाद हो यूज़ करेंगे, किसी प्रकार का कोई कीटनाशक उपयोग नहीं किया जाएगा, 100% ऑर्गेनिक, ठीक है। तो यहाँ पे वो राज्य कौन है, सिक्किम। तो सिक्किम भारत का एकमात्र राज्य है, ठीक है, पूर्णतः 100%, ठीक है। अब भारत में अगर देखेंगे तो छत्तीसगढ़ में भी क्या देखना, जो अगर आप देखेंगे जो गोधन न्याय योजना है, तो गोधन न्याय योजना में भी हम देख रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा हम क्या कर रहे हैं, गोबर खरीद रहे हैं, और उसे वो क्या है एक्चुअल में एक, अ, उसमें क्या मिनरल्स बहुत होते हैं, उसमें क्या है पोषक तत्व होते हैं, और उसे क्या है थोड़ा सा और वैल्यू एडिशन करते हुए हम उसमें केचुआ का पालन करके हम क्या कर रहे हैं, उसे वर्मी कंपोस्ट बना रहे हैं। तो ये वर्मी कंपोस्ट में और ज़्यादा उसमें, अ, न्यूट्रिशन आ जाता है और ज़्यादा पोषक तत्वों की मात्रा बढ़ जाती है। उसके बाद में खेतों में छिड़काव करेंगे। यदि ये सक्सेसफुल रहा, गोधन न्याय योजना ज़्यादा सक्सेसफुल रहा, तो डेफिनेटली हम भी ऑर्गेनिक फार्मिंग की ओर तेज़ी से मूव करेंगे। ज़्यादा हमारी जो आत्मनिर्भरता होगी वो ऑर्गेनिक फार्मिंग या फिर गोबर खाद पर बढ़ेगी। ठीक है, ये बात ध्यान रखना है। रोजगार रोजगार बाकी सब चीज़ें अपने लेवल पे क्रिएट करती हैं, वो अलग मैटर है, लेकिन अगर एग्रीकल्चर का पैटर्न या खेती या फार्मिंग का पैटर्न देखेंगे तो this is the best type of farming. लेकिन इसमें भी एक प्रॉब्लम ये है, इसका जो प्रोडक्शन होता है, इसका जो प्रोडक्शन या उत्पादन होता है अभी चैलेंजिंग है, कह सकते हैं कि ऑब्वियसली फर्टिलाइजर की तुलना में इसमें क्या है, प्रोडक्शन कम होगा, लेकिन जो होगा बहुत अच्छा होगा। आ, कह सकते हैं कि इसमें जो न्यूट्रिएंट है उसकी मात्रा काफ़ी ज़्यादा होगी। ठीक है, चलिए next question again very important. National Green Tribunal NGT सरकार द्वारा स्थापित किया गया था। The National Green Tribunal was established by Government of India in 2008, 2009, 2010 और 2011। देखिए जो नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल था, राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण, ये बेसिकली वर्ष 2010 में इसे बनाया गया था। क्यों जरूरत पड़ी? कोई भी सरकार हो, चाहे केंद्र सरकार हो चाहे राज्य सरकार हो, अगर विकास की दिशा ये होती है तो ये साथ साथ क्या है, पर्यावरण का विनाश होता है। ठीक है, पर्यावरण का विनाश, जब भी विकास चलेगी तो उसके विपरीत दिशा में हम देखेंगे कि विनाश भी होता जा रहा होता है। ठीक है, तो विनाश को रोकने के लिए और विकास को जो है इस पे कंट्रोल करने के लिए ऐसी मतलब विकासात्मक योजनाएँ तेजी से लागू कर रहे हैं, उसमें एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन को, पर्यावरण क्षति को कोई ध्यान ही नहीं रख रहा है, तो उन प्रकार की चीज़ों को रोकने के लिए राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण जो है स्थापित की गई थी, जो बेसिकली क्या कर रही थी कि जो विकास की परियोजनाएँ हैं, योजनाएँ हैं, उनको क्या है, अगर वो उसमें इन्वायरमेंटल एंगल है, मतलब पर्यावरण को नुकसान पहुंच सकता है, उस केस में क्या है, उनको एनजीटी से परमिशन लेना पड़ेगा। अभी भी आप फैक्ट्री डालोगे तो उसमें इन्वायरमेंटल एंगल आएगा तो आपको वहां से क्या एनओसी लेना पड़ता है। ठीक है, तो ये बात ध्यान रखना है। तो नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल चाहे केंद्र सरकार हो राज्य सरकार हो, एनजीटी परमिट नहीं करेगी तो वो योजनाएं आगे क्रियान्वित नहीं हो पाएंगी। ठीक है, ये बात ध्यान रखना है, चाहे फैक्ट्री डालना हो चाहे किसी योजना का क्रियान्वयन हो। क्लियर हो गया? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिए, ओलिव रिडले कछुआ के लिए फेमस है, very very important, olive ridley कछुआ। ठीक है, आ, यहाँ पे ओलिव रिडले टर्टल की बात करें, Gahirmatha, Kaziranga national park, Chambal river और सुंदरबन। ठीक है, ओलिव रिडले सबसे पहले कछुआ है। आप पढ़ते होंगे बचपन में, आप पढ़े होंगे कि किसकी आयु सबसे ज्यादा होती है, कछुआ की आयु ज्यादा होती है, 300 साल तक ये जीवित रहता है। तो ये ओलिव रिडले कछुआ क्या करता है, जैसे भारत है ना, भारत का अगर मैप आप देखेंगे तो अगर ये भारत के मैप में इस प्रकार तो ये ओलिव रिडले कछुआ मुख्यतः कहाँ पाया जाता है? तो मुख्यतः पाया जाता है ये पैसिफिक ओशन में, प्रशांत महासागर में, इंडियन, इंडियन ओशन में, हिंद महासागर में, ठीक है। और इसके बाद हम देखते हैं कि पैसिफिक ओशन से ये सीधा माइग्रेट करते हुए इंडियन ओशन रीजन में आता है, भारत के चारों तरफ इस प्रकार घूमता है और फाइनली जाके अंडा कहाँ देता है? ओडिशा का एक सेंचुरी एरिया है गहीर माथा, तो गहीर माथा में यहाँ पे अंडा देता है। देखो कोई भी एनिमल्स क्या होते हैं, एक जगह पे वो रह सक रहते हैं लंबे समय के लिए, लेकिन जब उनका ब्रीडिंग पीरियड आता है, उनकी संतान उत्पत्ति का समय आता है, तो ऐसी जगह का चुनाव करते हैं जहाँ पे न्यूनतम डिस्टर्बेंस हो। तो गहीर माथा में फाइनली उनके लिए अनुकूल परिस्थिति मिलती है और यहाँ आके वो क्या अंडे देते हैं और अपना ब्रीडिंग पीरियड कंप्लीट करने के बाद जब ये अंडे से जो है बच्चे निकल जाएंगे तो फिर तेज़ी से भी ये वापस चले जाते हैं अपना लाइफ साइकिल पूरा करने के लिए। तो याद रखिएगा ओलिव रिडले कछुआ गहीर माथा बहुत फेमस है ओडिशा में। काजीरंगा नेशनल पार्क क्यों फेमस है बताइए? ये बेसिकली फेमस है एक सिंग वाले गेंडा के लिए, वन हॉर्न राइनोसिरोस के लिए। चंबल रिवर क्यों फेमस है बताइए? यहाँ पे घड़ियाल मिलते हैं, ठीक है, घड़ियाल मिलते हैं इसलिए फेमस है। सुंदरबन क्यों फेमस है बताइए? यहाँ सुंदरबन में मैंग्रोव प्रजातियां मिलती हैं, मैंग्रोव के वन मिलते हैं। मैंग्रोव वन जो है कहाँ मिलते हैं? आपका सुंदरबन में मिलते हैं। यहाँ पे रॉयल बंगाल टाइगर भी मिलता है और इतना कंटेंट इसमें काफ़ी है, ठीक है। तो ओलिव रिडले का आंसर क्या है? सेवन का ए हो जाएगा। चलो मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखते हैं ग्रेट इंडियन बस्टर्ड। तो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड सोन चिरैया कहाँ पाए जाते हैं? Again very very important question, ठीक है। क्या है? कर्नाटक, मध्य प्रदेश, राजस्थान और पूर्वी हिमालय। सबसे पहले याद रखिएगा ग्रेट इंडियन बस्टर्ड जो है भारत का राष्ट्रीय पक्षी बनने वाला था, उसकी रैंकिंग टॉप पे थी और सेकंड में था मोर जो वर्तमान में हमारा राष्ट्रीय पक्षी है, ठीक है। लेकिन उसका जो कुछ सेंस क्या है, बस्टर्ड वह थोड़ा नेगेटिव सेंस में जा रहा था और एक दो कारण और भी थे जिसके कारण इसको प्राथमिकता मिल गई और टू जो है वन, टू जो वन हो गया, वन टू हो गया, कहने का मतलब मोर को प्राथमिकता मिल गई, ठीक है। तो बेसिकली ये कहाँ पाया जाता है? तो ये पाया जाता है, कहाँ पाया जाएगा? जो सेमी एरिड जोन और जो राजस्थान का जो क्षेत्र है, इन, इन क्षेत्रों में हम देखते हैं कि आपका ये जो पूरा एरिया है कहाँ पे, राजस्थान का क्षेत्र प्लस थोड़ा सा गुजरात का क्षेत्र, इन क्षेत्रों में क्या पाया जाता है? ग्रेट इंडियन बस्टर्ड सोन चिरैया पाई जाती है। और ये कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। IUCN International Union for Conservation of Nature की कैटेगरी में ये क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, अति संकटग्रस्त है, आने वाले समय में इसकी संख्या ये विलुप्त हो सकती है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? गुजरात तो है नहीं, राजस्थान है, तो राजस्थान का सर्वाधिक क्षेत्र में ये मिलता है, कौन सा? ग्रेट इंडियन बस्टर्ड। और कुछ सीमित क्षेत्रों में गुजरात में भी मिलता है, लेकिन मुख्यतः राजस्थान है।
इवन ये भी बता दूं कि राजस्थान का, इसके बाद देखते हैं इधर पाकिस्तान वाला एरिया हमसे बॉर्डर शेयर होता है, तो पाकिस्तान वाले कुछ क्षेत्रों में भी ये ग्रेट इंडियन बस्टर्ड मिलता था। ठीक है, ये बात ध्यान रखना है। राजस्थान का राजकीय पक्षी भी है, स्टेट बर्ड भी है। क्लियर हो गया? चलिए आगे मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप स्क्रीन पे देख रहे हैं कि भारत का प्रथम बायोस्फीयर रिजर्व कौन सा है? तो बायोस्फीयर रिजर्व भारत में सबसे पहले 1986 में सबसे पहले बनाया गया था। क्या सुंदरबन था? नो। वेम्बनाड? नो। ठीक है, सुंदरबन कहाँ है आपका? कहाँ पे है सुंदरबन? आपका वेस्ट बंगाल पे, वेम्बनाड केरल पे। ठीक है, नीलगिरी, तो नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व क्या है? भारत का पहला बायोस्फीयर रिजर्व है। ठीक है, ये बात ध्यान रखना है। नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व कितने राज्यों में है अगर आपको पूछा जाए, कहाँ स्थित है पूछा जाए, तो क्या लिखेंगे? तमिलनाडु, कर्नाटका और केरला, ये तीनों ही राज्यों में इसकी जो है उपस्थिति यानी उसका जो है विस्तार है नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व का। भारत का पहला बायोस्फीयर रिजर्व है। और याद रखना, इसे घुमा के पूछ देगा तो कि सबसे पुराना बायोस्फीयर रिजर्व भारत का कौन सा है, तो भी यही आएगा क्योंकि पहला यही था। उसके बाद देखते हैं नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व, आपको पता है ये उत्तराखंड में। ठीक है, इस प्रकार आप देखते हैं इसका आंसर क्या हो जाएगा, भारत का प्रथम बायोस्फीयर रिजर्व सी हो जाएगा। ठीक, नाउ मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखते हैं, ये है आपका केबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान कौन से राज्य में स्थित है? इस वर्ष जो है न्यूज में रहा था, तो चांसेस है इसके पूछे जाने के। तो केबुल लामजाओ में एक विशेष प्रकार की जो है हिरण पाई जाती है, उसका नाम है सांगई। सांगई को कहा जाता है डांस करने वाली डियर, है ना, डांसिंग डियर। ठीक है, डांसिंग डियर ये कहा जाता है। तो ये मिलता है बेसिकली अरुणाचल प्रदेश, आसाम, मणिपुर या मेघालय, कहाँ पे? मणिपुर में मिलता है। और ये जो केबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान है, तो केबुल का के, लामजाओ का एल, उसके बाद नेशनल पार्क का एन और पी का के एल एन पी भी कहा जाता है। किसको? केबुल लामजाओ को। ठीक है, Keibul Lamjao national park. Clear हो गया? तो सी इसका राइट आंसर है। ये याद रखना, न्यूज में रहा था तो बहुत ज्यादा चांसेस हैं इसको पूछे जाने के। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन अब हम स्टार्ट करेंगे, वो होगा आपका technology से लेकर। तो technology के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न यहाँ पे देखते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है यहाँ पे, गोल्डन राइस में कौन सा विटामिन होता है? बायोटेक्नोलॉजी का क्वेश्चन है। तो गोल्डन राइस एग्जाम में कई दफा पूछा जा चुका है, vitamin D, vitamin C, vitamin A या विटामिन बी। ठीक है, तो याद रखना है कि गोल्डन राइस यानी सुनहरा चावल, तो चावल में मुख्यतः क्या होता है? कार्बोहाइड्रेट होता है, ये होता है कार्बोहाइड्रेट होता है। तो इसमें क्या विटामिन का कंटेंट कैसे आएगा? जैसे कि आपने पढ़ा होगा दो प्रकार के चावल होते हैं, अरवा चावल है ना, और एक होता है उसना चावल। तो उसना चावल कैसे बनाया जाता है? धान की जो, धान का जो दाना होता है उसको क्या करते हैं हम, भाप में क्या है, हंडियों वगैरह में जैसे छत्तीसगढ़ में किया जाता है, इस प्रकार गर्म कर दिया जाता है चावल को। और इसमें क्या होता है, चावल का जो उसका जो कवच होता है, एक समय तो वो ग्रीन था, एक समय वो ग्रीन था, उसके बाद पकने के बाद वो सुनहरा हो गया। इसके बाद क्या देखते हैं कि इसमें हम देखते हैं इसके छिलके से जितना भी न्यूट्रिएंट होता है, चूंकि ग्रीन था, क्योंकि वो एक उसमें भी न्यूट्रिशन होता है, वो सीधा-सीधा चावल के अंदर चला जाता है और उसमें क्या है, न्यूट्रिशन की मात्रा बढ़ जाती है। इसलिए उसना चावल हमेशा अच्छा होता है खाने की तुलना में और अरवा चावल से, ठीक है। अरवा चावल थोड़ा पॉलिश भी होता है, लेकिन उसना चावल सबसे अच्छा माना जाता है। हाँ, साइज थोड़ा बड़ा होता है। इस क्वेश्चन का आंसर इससे रिलेटेड नहीं है, मैं बता रहा था ऐसे ही। इस क्वेश्चन का आंसर एक्चुअल में क्या है, बायोटेक्नोलॉजी का एक टूल्स था जिसमें कि हम देखते हैं चावल जिसमें कार्बोहाइड्रेट होता है उसमें हम विटामिन, खासकर विटामिन ए का कंटेंट हम क्या करा देते हैं, जीन चेंज के कारण जीन में परिवर्तन करके हम विटामिन ए का जो है कंटेंट उसमें डाल देते हैं। तो इस प्रकार चावल जो है गोल्डन राइस कहलाता है, इसमें विटामिन ए होता है। तो C is the right answer, ठीक। अच्छा, इधर वाली बात वापस लौट के आते हैं। तो उसना चावल अभी आप मार्केट में देखते हैं कि ब्राउन राइस का बड़ा कंसेप्ट बना होता है, ठीक है, लोग रेकमेंड कर रहे होते हैं ब्राउन राइस खाओ। अरे ब्राउन राइस क्या है, उसना चावल ही है, ठीक है। उसको अलग से हमने क्या है, अलग से डिब्बा बंद करके अलग से पैकिंग करके भेजते हैं। तो ब्राउन राइस जो है, हाँ वो थोड़ा ज़्यादा स्टीम होता है ये कह सकते हैं, लेकिन अल्टीमेटली वो उसना चावल का ही एक टाइप है, ठीक है। इस बात को ध्यान रखना, ये हेल्थ के लिए अच्छा माना जाता है। जो डायबिटीज़ पेशेंट भी होते हैं तो वो क्या है, मोस्टली क्या खा जा खाते हैं, उसना चावल खाते हैं, ठीक है। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये क्वेश्चन ऑलरेडी डिस्कस किया जा चुका था दूसरे फॉर्म में। भारत में हरित क्रांति के जनक कौन है? Father of green revolution in India कौन है? डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन साहब। और ये भारत में हरित क्रांति के पिता हैं। और नॉर्मन बोरलॉग साहब क्या है, नॉर्मली अगर देखें कि इन जनरली हम कहा जाए कि जो है ग्रीन रिवॉल्यूशन के फादर कौन है, तो उनका नाम है नॉर्मन बोरलॉग, जो एक मैक्सिको के साइंटिस्ट थे। और डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन भारतीय मूल के क्या है, साइंटिस्ट थे। और दोनों के संयुक्त प्रयास से ही भारत में हरित क्रांति का दौर आया था, ग्रीन रिवॉल्यूशन का दौर आया था और भारत में खाद्यान्न उत्पादन बढ़ा था, ठीक। तो इसका आंसर याद रखना, ठीक है। कौन सी फसल लिए थे? गेहूं की फसल लिए थे, ठीक है, गेहूं की वैरायटी लिए थे। चलो तीसरा ऑप्शन देखिए, वर्गीस कुरियन साहब, इनको कहा जाता है भारत में हरित क्रांति के पिता, सॉरी भारत में श्वेत क्रांति के पिता। White revolution of, white revolution के जो फादर हैं कौन हैं? वर्गीस कुरियन साहब हैं। ये कोई सामान्य नाम नहीं है, याद रखना। इनको पद्म विभूषण दिया जा चुका है। किनको? वर्गीस कुरियन साहब को, ठीक है। मतलब भारत का सेकंड हाईएस्ट क्या है, सिविलियन अवार्ड, ठीक है। भारत रत्न के बाद भारत पद्म विभूषण आता है, आपको पता होगा, ठीक है। ये बात भी आप जानते होंगे। भारत रत्न, चलो ऐसा ही बता देता हूँ साइड में, भारत रत्न सबसे सर्वोच्च जो है नागरिक पुरस्कार है। उसके बाद विभूषण, पद्म विभूषण है, ठीक है। उसके बाद क्या है, पद्म भूषण है, ठीक है, उसके बाद क्या देखते हैं, पद्मश्री है, ठीक है। तो इसे कैसे, इसका सीक्वेंस भी कई बार पूछ देता है, कैसे होगा देखो, भारत रत्न को हमको पता है कि ये सबसे सर्वोच्च पुरस्कार है, जैसे कि Sachin Tendulkar, C N R, C N R Rao, doctor Kalam, इन सभी को क्या है, भारत रत्न मिला जा चुका है। अब उसके बाद जो सेकंड हाईएस्ट है पद्म विभूषण, देखो विभू, विभूषण कितने शब्दों से मिलके बना है, चार, भूषण तीन शब्दों से मिलके बना है, श्री एक शब्द से मिलके बना है, तो चार तीन एक। तो आपको यहाँ पे इसका सीक्वेंस याद रखना है। तो ज़्यादा नंबर से कम नंबर की ओर हो रहा है, तो कभी भी आपको पूछा जाए इनमें से सर सबसे ज़्यादा हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड कौन है, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, इनके वर्डिंग्स पे ध्यान देना है। चार तीन एक, ठीक है, तो विभूषण चार शब्द, भूषण तीन शब्द, श्री एक शब्द, क्लियर हो गया। और सबसे जो टॉप है आपका भारत रत्न, क्लियर हो गया। तो ये बातें आपको ध्यान रखनी है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करें तो यहाँ पे दिया हुआ है कि वर्ष के प्रत्येक वर्ष राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है। तो कब मनाया जाता है देखिए, 28 फरवरी, 1 दिसंबर, 2 मई या 26 जनवरी। तो राष्ट्रीय विज्ञान दिवस, national science day, every year celebrate on 28 Feb, 28 फरवरी को मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि इसी वर्ष क्या है, doctor C V Raman sir को जो है आपका रमन प्रभाव की खोज के कारण नोबेल प्राइज मिला था, नोबेल पुरस्कार मिला था, इसलिए इस, इस दिन को इनकी याद में जो है राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है 28 फरवरी को। क्लियर हो गया। ए, एक दि-, एक दिसंबर क्या है, वर्ल्ड एड्स डे है, ठीक है। 2 मई क्या है, वेटलैंड दिवस है, नम भूमि दिवस, और 26 जनवरी आप जानते ही हैं रिपब्लिक डे, ठीक। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करें। भारत में अणुबम के विकास में कौन संबंधित है? तो अणुबम के विकास में कौन संबंधित है, देखो यहाँ पे, तो ए है आपका क्या, अब्दुल कलाम साहब, होमी जहांगीर साहब, राजा रमन्ना या कस्तूरी रंगन, ठीक है। सबके सब तो साइंटिस्ट हैं। अब आपको अणुबम यानी एटम बम के जो डेवलपमेंट में किनका योगदान था, तो देखो अणुबम एटम बम जो भारत ने दो बार टेस्ट किया है, आपको पता होगा। एक है वर्ष 1974 में टेस्ट किया है और एक है वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे में टेस्ट किया है। इसे हम कहते हैं पोखरण वन। पहली बार हमने जो टेस्ट किया था पोखरण वन था, और दूसरी बार हमने किया था उसे पोखरण टू कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे पहले चरण में हमने एक तकनीक का प्रदर्शन किया था, technology डेमोन्स्ट्रेशन था, और दूसरे चरण में हमने एटम बम हासिल कर दिया था। तकनीक शुरुआत में देने वाले में जिनका योगदान था, तो इसमें राजा रमन्ना सर को लीड कर रहे थे पोखरण वन में, तो राजा रमन्ना सर को कहा जाता है भारत में एटम बम के जनक। उसके बाद पोखरण टू में क्या है, डॉक्टर कलाम और तीन और साइंटिस्ट हैं, प्रोफेसर चिदम्बरम और डॉक्टर अनिल काकोडकर। मैंने कहा डॉक्टर कलाम, प्रोफेसर चिदम्बरम और तीसरा मैंने कहा कि अनिल काकोडकर, ठीक है। तो ये तीनों के संयुक्त प्रयास से, और इस समय क्या है हम देखते हैं, अभी रिसेंट में एक मूवी भी आई थी, परमाणु मूवी, बेसिकली उसमें बहुत अच्छी तरीके से बताया गया है कि पोखरण टू को किस प्रकार सफल किया गया। उसमें आर्मी की भी जरूरत पड़ी थी, डीआरडीओ की भी जरूरत पड़ी थी, भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर की भी जरूरत पड़ी थी और department of science and technology की भी जरूरत पड़ी थी। तो उसके बाद जो है हमने फाइनली वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे में हमने ये सफलतापूर्वक क्या किया, अपना, अपना जो है परमाणु टेस्ट किया। इस समय जो मिशन का नाम था शक्ति 98 था और 1974 में जो मिशन का नाम था लाफिंग बुद्धा था, ठीक है, इस बात को ध्यान रखना है। तो ये कलाम साहब का योगदान इसी में, कलाम साहब को भारत रत्न सबसे बड़ा जो है योगदान, इनका जो योगदान के लिए क्या है, सब, सबसे बड़ा जो है सिविलियन अवार्ड मिला है। और याद रखना कलाम साहब जो है एक न्यूक्लियर साइंटिस्ट भी थे, एक स्पेस साइंटिस्ट भी थे और एक डिफेंस साइंटिस्ट भी थे। डिफेंस में उनको, उनके योगदान के कारण भारत में उनको मिसाइल मैन कह दिया जाता है। स्पेस में क्या है, उनके कारण जो है भारत देखते हैं कि सैटेलाइट के सेक्टर में भी बहुत डेवलप किया। हालांकि बाद में उस समय वो सीधा डिफेंस को ज्वाइन कर लिए थे, लेकिन स्पेस सेक्टर में भी उनका योगदान था। खासकर भारत का जो पहला सैटेलाइट आर्यभट्ट छोड़ने के दौरान उनका योगदान था। और न्यूक्लियर साइंटिस्ट तो आप ही देख ही लिए कि एटम बम बनाने में या सेकेंड, सक्सेसफुली न्यूक्लियर टेस्ट करने में पोखरण टू में इनका योगदान सराहनीय था, सबसे इंपॉर्टेंट में से एक था। क्लियर हो गया। कस्तूरी रंगन साहब भी क्या है, एक साइंटिस्ट हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, ठीक, आगे बढ़ते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए स्क्रीन पे, होमी जहांगीर भाभा पुरस्कार किस क्षेत्र में विशेष योगदान के लिए दिया जाता है? डॉक्टर भाभा फेमस हैं, किसके लिए फेमस हैं? वो क्या है, एक न्यूक्लियर साइंटिस्ट हैं, परमाणु वैज्ञानिक थे, ठीक है, परमाणु वैज्ञानिक थे और इनके कारण जो है भारत में न्यूक्लियर सेक्टर में रिसर्च प्रारंभ हुआ था। तो क्या है, सैद्धांतिक भौतिकी, नाभिकीय ऊर्जा, लेजर फिजिक्स या अंतरिक्ष अनुसंधान। तो याद रखना friends, B is the right answer, nuclear energy. Clear हो गया। तो पांचवा का आंसर क्या हो जाएगा, न्यूक्लियर energy है, ठीक। अच्छा, यहाँ पे याद रखना डॉक्टर भाभा ने, मैं पहले भी बता चुका हूँ कि वर्ष 1945 जब भारत को आज़ादी नहीं मिली थी तब से उनका ध्यान जा चुका था कि भारत में न्यूक्लियर सेक्टर में रिसर्च किया जा सकता है और इसलिए टाटा ग्रुप का उन्होंने मदद लिया और Tata institute of fundamental research की जो है फाइनली स्थापना हुई थी। तो टाटा ग्रुप भारत में उनकी एथिक्स और उनके कार्यों के लिए जाना जाता है, भारत की सबसे लार्जेस्ट कंपनी में से एक है हम कह सकते हैं। तो टाटा ग्रुप ने बिफोर इंडिपेंडेंस क्या है, सर दोराबजी टाटा की मदद से टा, Tata institute of fundamental research जो है ना उन्होंने स्थापना किया था, है ना, ये याद रखना। और अच्छा, यहाँ पे एक बात ध्यान रखना कि भारत में भाभा ने क्या दिया, अगर भाभा की डेथ नहीं होती भारत और आगे जा चुका होता। तो उन्होंने देखा कि केरल के तटीय राज्यों में और बहुत जगह क्या थोरियम के बहुत ज़्यादा भंडार हैं। थोरियम क्या है, एक रेडियो एक्टिव एलिमेंट है, है ना। रेडियो एक्टिव एलिमेंट क्या करते हैं, रेडिएशन निकाल रहे होते हैं, अल्फा बीटा गामा वगैरह, और उनकी मदद से क्या है आपका आ, जो है न्यूक्लियर energy प्राप्त किया जा सकता है नाभिकीय विखंडन और संलयन के द्वारा, ठीक है। तो फिलहाल हमको समझना है कि इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखते हैं हमारा सेवंथ नंबर का क्वेश्चन। तो ये क्वेश्चन है आपका, किस वायुमंडलीय परत में संचार उपग्रह स्थित किए जाते हैं? स्ट्रेटोस्फीयर, आयनोस्फीयर, ट्रोपोस्फीयर, एक्सोस्फीयर, ठीक है। पहले भी मैं बता चुका हूं, चलो फिर से दोबारा प्रयास करते हैं। जैसे कि पृथ्वी है तो पृथ्वी के ऊपर इस प्रकार जाते हैं, अलग-अलग लेयर आती है। ये जो लेयर होते हैं उनका नामकरण मैंने भी बताया था, कैसे याद रखेंगे, टी है ना, फिर एस, एम, टी और फिर ई, ठीक है। तो ये ऊपर वाला क्या है, ई हो गया। तो यहाँ पे क्या पूछा है, संचार उपग्रह, कम्युनिकेशन सैटेलाइट। तो संचार का अंतिम उद्देश्य क्या होता है, जानकारी को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ज्यादा से ज्यादा दूरी तक पहुंचाना, यही होता है। मतलब हम कह सकते हैं संचार एकदम पास से पास करेंगे वो भी संचार है, लेकिन उसका अंतिम उद्देश्य तो यही है कि हम अपनी बातों को ज़्यादा दूर से दूर बेहतर क्वालिटी के साथ पहुंचाएं। तो ये कैसे संभव होगा, तो कहाँ स्थित किए जाते हैं इसको आप बहुत इस क्रोनोलॉजी के बेस पे भी आप समझ सकते हैं। तो देखो हमारी पृथ्वी में अगर हम देखते हैं, जैसे भारत है, तो भारत ये क्या है, इक्वेटर है, विषुवत रेखा है, और भारत की स्थिति अगर देखते हैं तो इस जगह पे है, ठीक है। अगर हम यहाँ पे सैटेलाइट छोड़ते हैं तो उसका एरिया कितना होता, इतना होता। अगर यहाँ पे छोड़ते हैं तो इसका एरिया कितना होता, इतना होता। मतलब जो एरिया यहाँ से हम कम्युनिकेशन भेजते हैं यहाँ रिसीव होता, फिर यहाँ पहुँच पहुँचाया जाता। इसके अलग-अलग कम्युनिकेशन के टूल्स होते हैं, तरीके होते हैं, कई बार कुछ ऐसे भी पहुँचाया जाता है। लेकिन आप यहाँ पे पूछा क्या है, सीधा सैटेलाइट पूछा है, तो हम ये जो मेथड है इसको ना पढ़ के हम सीधा सैटेलाइट, तो सैटेलाइट करीब होगा तो क्या होगा, इसका एरिया भी कम होगा, मतलब एक बिंदु से दूसरे बिंदु के बीच में दूरी कम है। थोड़ा ऊपर चले जाएंगे तो इनके बीच की दूरी बढ़ गई, लेकिन एकदम ऊपर चले जाएंगे तो आपको नहीं लगता कि एरिया काफ़ी बड़ा हो जाएगा एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक, ठीक है। तो इसीलिए क्या है, ये ऊंचाई पर छोड़े जाते हैं। अब यहाँ पे निकाल के देख लो कौन सा ऊंचाई पर है, ठीक है। संचार उपग्रह हमेशा ही ज्यादा ऊंचाई पर छोड़े जाते हैं, याद रखिएगा। लेकिन अगर रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट होगा, सुदूर संवेदी उपग्रह होगा, तो कम ऊंचाई पर छोड़े जाएंगे, क्योंकि फोकस करना है। सुदूर संवेदी का मतलब क्या होता है, रिमोट सेंसिंग, रिमोट एरिया, दूरस्थ वाले एरिया पे वहां पे इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करना। तो वो कब होगा, जैसे जूम करेंगे तो क्वालिटी जो है घट जाएगी, तो हम क्या करेंगे, पृथ्वी की सतह के ऊपर जैसे ही हम देखते हैं 100 किलोमीटर चालू होता है ना, तो 100 किलोमीटर के ऊपर जैसे चालू होता है उसके बाद हम कह देते हैं अंतरिक्ष चालू हो गया, उसे बेसिकली के लाइन कहा जाता है। तो वहां पे आप क्या करेंगे, सीधा सैटेलाइट को छोड़ देंगे कम ऊंचाई पर और फिर पृथ्वी पर ज़्यादा फोकस करेंगे तो ज़्यादा अच्छा डेटा मिलेगा। तो फिलहाल यहाँ संचार उपग्रह है, ज़्यादा दूर तक हमको जानकारी पहुंचानी है तो ज़्यादा एरिया कवर करना चाहिए, इसलिए हम देखते हैं ज़्यादा ऊंचाई पर छोड़ा जाएगा। तो चलो यहाँ पे देखें क्या सबसे नीचे है। देखो ट्रोपोस्फियर यानी क्षोभमंडल, तो ये सबसे नीचे है तो ये तो नहीं होगा। फिर ठीक, उसके बाद टी के बाद एस हो गया, स्ट्रेटोस्फियर, तो ये भी क्या है सेकंड ऊंचाई पर, ये भी क्या है आपका नहीं होगा क्वेश्चन, है ना। T S M T E, छो स म ता ब, ठीक है, क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, ताप मंडल और बहिर्मंडल, ठीक है। चलो यहाँ पे देखो तो दो ऑप्शन आपने एलिमिनेट कर दिया। अब तीसरा ऑप्शन देखिए क्या क्या बचा, आयनोस्फीयर और एक्सोस्फीयर। तो आयनोस्फीयर तो उपमंडल है, आयन मंडल का, आयन मंडल क्या एक उपमंडल है, चलो वहां रखा भी जा सकता है लेकिन उसके ऊपर तो एक्सोस्फीयर मौजूद है, ठीक है, एक्सोस्फीयर बहिर्मंडल मौजूद है, तो बहिर्मंडल में ही जनरली क्या है इसका छोड़ा जाएगा, इसे याद रखिएगा, ठीक है। और इसमें भी आपको ध्यान रखना है, एक, एक जगह होती है उसे हम कहते हैं भू सम-, समकालिक कक्षा, ठीक है, इक्विटोरियल ऑर्बिट कहते हैं, जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट कह देते हैं, ठीक है। आपको यहाँ पे भू समकालिक कहें या भू तुल्यकालिक कहें, वहाँ पे इसे छोड़ दिया जाता है। सबसे ऊंचाई पर बेसिकली 36,000 किलोमीटर की हाइट पर जनरली संचार उपग्रह छोड़े जाते हैं, ठीक है। जबकि आपको पता है 100 किलोमीटर से ऊपर स्पेस चालू हो जा रही है, उसके बावजूद हम ऊपर छोड़ते हैं ताकि कम्युनिकेशन ज़्यादा दूर पहुंच सके। क्लियर है 7 का डी। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन को मूव करते हैं। तो संगणकों में यानी कि कंप्यूटर में प्रयुक्त आईसी चिप प्राय किससे बनाए जाते हैं? IC use in computer chips are usually, usually made from, किससे बना होता है? तो किससे? लीफ से नहीं, उसके बाद क्रोमियम से, सिलिकॉन से या स्वर्ण गोल्ड से। तो क्या इसका आंसर होगा? देखो कंप्यूटर में आईसी चिप के लिए यूज किया जाता है सेमीकंडक्टर यानी कि अर्धचालक। तो अर्धचालक यहाँ पे क्या है आपका? सिलिकॉन है। सिलिकॉन इतना इंपॉर्टेंट मेटल है, इतना इंपॉर्टेंट जो एलिमेंट है, ये ना हो तो आपका मोबाइल नहीं चलेगा, ये ना हो तो आपकी कार नहीं चलेगी, ये ना हो तो बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स नहीं चलेंगे, ठीक है। ये सब के सब क्या है, सिलिकॉन के बिना अधूरे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इसका आंसर क्या है, कंप्यूटर में क्या यूज होगा, इलेक्ट्रॉनिक गैजेट ही एक प्रकार का है ना। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी, सिलिकॉन है। सिलिकॉन वैली भी आप पढ़ते हैं, दुनिया का सिलिकॉन वैली किसको कहा जाता है, यूएसए की कैलिफोर्निया को कहा जाता है। भारत का सिलिकॉन वैली क्यों कहा जाता है, किसे कहा जाता है, बेंगलुरु को कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि आईटी यानी इंफॉर्मेशन technology की सभी कंपनियां वहीं मौजूद हैं। कहाँ पे मौजूद हैं? या तो कैलिफोर्निया में मौजूद हैं, या फिर जैसे गूगल वगैरह जितना भी उनका जो कंपनी है, है ना, हेड ऑफिस माइक्रोसॉफ्ट वगैरह का, सबका वहीं है। और अगर हम आ, इंडिया में देखेंगे तो बेंगलुरु में बहुत सारे टेक कंपनियां हैं, ठीक है, आपकी इन्फोसिस से लेकर टा-, T C S, Tata consultancy services वगैरह।
भारत की सबसे बड़ी आईटी कंपनी कौन है बताइए? तो सबसे बड़ी कंपनी है आपका इन, जो है आपका टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज, और सेकंड में आपका आता है इन्फोसिस, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखिए, भारतीय सुपर कंप्यूटर का जनक किसे कहा जाता है, कौन कहलाता है? तो सुपर कंप्यूटर भारत बनाने की ओर तेजी से मूव कर रहा है। भारत का सबसे आ, सुपर कंप्यूटर का ये जो दौर है स्टार्ट हुआ था, तो सबसे शुरुआत में जिनका योगदान था उनका नाम है विजय भाटकर सर, ठीक है। तो विजय भाटकर को कहा जाता है भारतीय सुपर कंप्यूटर का जनक कहा जाता है, है ना। भारत ने सुपर कंप्यूटर के विकास के लिए एनएसएम भी बनाया है, नेशनल सुपर कंप्यूटिंग मिशन, जो वर्ष 2015 से प्रारंभ हुआ है, जिसमें कि सुपर कंप्यूटर की पूरी श्रृंखला बनेगी, है ना। मैं पहले ही बता चुका हूँ, भारत का सबसे सुपर फास्ट सुपर कंप्यूटर क्या है, परम सिद्धि एआई हम लेंगे, ठीक है। ओवरऑल हम लेंगे क्योंकि ये artificial intelligence कृत्रिम बुद्धिमत्ता से युक्त है, ठीक है। तो ये याद रख लेना, परम प्रवेग, परम प्रवेग जो है आपको सेकंड लेना है, ठीक है। ओवरऑल ये निचोड़ है, निष्कर्ष है, परम सिद्धि अभी भी सबसे टॉप पर है, ठीक है, ये बात ध्यान रखना है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए, हवाई जहाज के ब्लैक बॉक्स का कलर क्या होता है? ब्लैक, रेड, बैंगनी या नारंगी, ठीक है। तो ध्यान रखना फ्रेंड्स कि ब्लैक बॉक्स का बिल्कुल ये मतलब नहीं है कि वो उसका कलर क्या है, ब्लैक होगा, तो ये गलत उत्तर है। क्या रेड होता है? नो। क्या बैंगनी होता है? नो। ये इसका कलर होता है ऑरेंज या नारंगी, ठीक है। तो ये बेसिकली क्या था, देखिए जो पायलट बैठे होते हैं ना, तो पायलट एक एरोप्लेन में दो या तीन पायलट जो भी होंगे, तो वहां पे क्या होता है कि उनके आसपास में हम देखते हैं एक बॉक्स होता है, ये नारंगी कलर का होता है, और वास्तव में इस बॉक्स के अंदर क्या होता है, एक ऑडियो डिवाइस होती है, ऑडियो डिवाइस होती है जो ये पता लगाने में हमको मदद करता है कि मान लो एरोप्लेन का क्या है, एक्सीडेंट हो गया, तो एक्सीडेंट हो गया तो एक्सीडेंट के पहले पायलट के बीच में जो भी बातचीत होती है, मान लो एक दो तीन पायलट थे या दो पायलट थे, तो उनके बीच में क्या बात हुई उसको ये ऑडियो डिवाइस क्या कर लेता है, रिकॉर्ड कर लेता है। तो रिकॉर्ड कर लेता है और उसके बाद क्या है, मान लो यदि एक्सीडेंट हो गया है तो एक्सीडेंट के बाद जब वहाँ पे एक्सीडेंट का कारण खोजा जाता है तो सबसे पहले ब्लैक बॉक्स को खोजा जाता है। तो ब्लैक बॉक्स को खोजने के बाद पता चल जाता है कि एक्सीडेंट के जस्ट पहले अंतिम मिनट में क्या-क्या डिसीजन लिए गए थे, और वो क्योंकि डिवाइस में क्या है, सबके सब क्या है, स्टोर होती है, तो उसके आधार पर एक निष्कर्ष या एक वास्तविक कारण का पता चल जाता है कि एक्सीडेंट का कारण ये था, ठीक है। ये बेसिकली एक ब्रिटिशर्स ने दिया था इस टाइप का कंसेप्ट, बहुत अच्छा कंसेप्ट है। तो अभी भी ब्लैक बॉक्स जो है रखा जाता है, जो बेसिकली ऑडियो डिवाइस है, जो एक्सीडेंट का कारण पता लगाने में मदद करता है, ठीक है। तो इसका कलर क्या है, ऑरेंज या नारंगी है, ठीक है। तो इसका आंसर डी। तो इस प्रकार आपने environment and science and technology कुछ क्वेश्चंस कवर किए। मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि ये वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर करिए अपने फ्रेंड सर्कल तक, अपने रिलेटिव्स तक जो एग्ज़ाम दे रहे हैं, या फिर हम कह सकते हैं आपके जो फ्रेंड सर्कल या कॉम्पिटिटर्स हैं आपके, उनके बीच में भी आप इसे लेकर जाइए ताकि आप उनके बीच में ज़्यादा से ज़्यादा कॉम्पीट करेंगे, आपका लेवल भी बढ़ेगा, अल्टीमेटली आपका लक्ष्य तो सेलेक्ट होना है। एक रिक्वेस्ट और भी करूंगा कि ज़्यादा से ज़्यादा आप लाइक्स भी कर सकते हैं हमारे वीडियोस को अगर आपको पसंद आ रहा है तो, ठीक है। ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि पसंद ना आए तो आप लाइक करें, ठीक है। मैं इसको ऑनेस्टली इसलिए कहता हूं क्योंकि हम आपकी मदद के लिए यहाँ पे खड़े हैं। आप ज़्यादा से ज़्यादा क्या है अच्छे लेवल पे तैयार हो सके एग्ज़ाम के लिए, इसलिए आपको ये सर्विसेज दी जा रही है। सभी वीडियोस की जो श्रृंखला चल रही है सभी का ज़्यादा से ज़्यादा क्या है आप फ़ायदा उठाइए ताकि आप एग्ज़ाम में बेहतर स्कोर करके आएँ और आप एग्ज़ाम में सेलेक्ट होके अपना एक कामयाब करियर बनाएं, ठीक है। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में कुछ और महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ। Thank you so much, have a nice day.